जब कभी इस देश में दो लोगों के बीच किसी बात पे कोई विवाद होता है तो आदमी एक दूसरे से क्या कहता है? I will see you in court.
तो दोस्तों, साल 2013 में रिलीज हुई Arshad Warsi starrer film Jolly LLB को लोगों का खूब प्यार मिला था, जिसमें कोई भी शक की बात नहीं है। लोगों के इसी प्यार को देखते हुए मेकर्स चार सालों के बाद साल 2017 में Jolly LLB 2 फैंस के लिए लेकर आए। इस बार फिल्म में अरशद वारसी की जगह Akshay Kumar नजर आए थे। लोगों को ये कहानी भी काफी ज्यादा पसंद आई थी। अब इस फिल्म का तीसरी किस्त को लेकर फाइनली बड़ा अपडेट निकलकर सामने आया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस बार Jolly LLB 3 में अरशद वारसी और Akshay Kumar यानी कि ये दोनों ही स्टार्स हमें एक साथ देखने को मिलने वाले हैं। वहीं अरशद वारसी जल्द ही फिल्म की शूटिंग को शुरू भी करने वाले हैं। रिपोर्ट के मुताबिक Jolly LLB 3 की शूटिंग जल्द ही राजस्थान में शुरू होने वाली है, जिसमें अरशद वारसी का एक महीने का शेड्यूल होगा। इसके साथ ही शूटिंग लोकेशन पर प्री प्रोडक्शन का भी काम शुरू हो चुका है। मीडिया रिपोर्ट की तरफ नजर डालें तो तीसरी फिल्म में यानी कि Jolly LLB 3 में दोनों ही जॉली आमने सामने होंगे, जिसमें सौरभ शुक्ला जज के रूप में हम सभी को नजर आएंगे। हालांकि इस बारे में अभी तक कोई भी ऑफिशियल जानकारी सामने नहीं आई है। कहा जा रहा है कि Jolly LLB 3 की शूटिंग साल 2024 में पूरी हो जाएगी, जिसके बाद ये फिल्म फैंस को साल 2025 में बड़े पर्दे पर देखने को मिल जाएगी। वहीं जब साल 2024 में फिल्म की शूटिंग से जुड़ा हुआ सारा ही काम खत्म हो जाएगा तो ऐसा हो सकता है कि साल 2024 के आखिर तक कुछ पोस्टर्स और साथ ही टीजर भी हम सभी को देखने को मिल जाए। पर एक बात तो साफ है कि फिल्म की कहानी काफी ज्यादा बढ़िया होने वाली है और इसीलिए फिल्म की एडिटिंग पर भी बहुत वक्त लगेगा और इसीलिए ये फिल्म साल 2024 के बजाय साल 2025 में ही फैंस को देखने को मिलेगी। कुछ मीडिया रिपोर्ट का तो कहना है कि इस आने वाली फिल्म की कहानी पहले दो पार्ट से बिल्कुल अलग होने वाली है। ये बड़ा और मजेदार होगा। इस बार फिल्म में बॉलीवुड के खिलाड़ी कुमार यानी कि Akshay Kumar और अरशद वारसी के बीच जबरदस्त लड़ाई देखने को मिल सकती है। वहीं पहले दो पार्ट की तरह इस फिल्म का तीसरा पार्ट भी डायरेक्टर सुभाष कपूर डायरेक्ट करने वाले हैं। वेल, ऐसे में दोस्तों Akshay Kumar के साथ एक बार फिर से अरशद वारसी के इस कॉम्बो डुओ को देखने के लिए आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट कर कर जरूर बताएं। और भी Akshay Kumar से जुड़े ऐसे ही अपडेट्स के लिए दोस्तों हमारे चैनल सिनेमैटिक वर्ल्ड को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा।